ओके, सो हमारा जो ये पोएम है इसका नाम है my love is like to ice and I to fire, है ना। किसने लिखा है? EDMUND SPENSER ने लिखा है। ये अमोराटी सॉनेट्स का कलेक्शन है ना। इसके अंदर टोटल मिला के 89, अ, एक सेकेंड, इसके अंदर टोटल मिला के 89 सॉनेट्स आते हैं और ये उसका थर्टीएथ है, है ना, थर्टीएथ, अ, सॉनेट है अमोराटी सॉनेट्स। देखिए ये इन्होंने अपने वाइफ एलिजाबेथ बॉयल के लिए, अ, लिखा है, है ना, उन्हीं को डेडिकेट किया है पूरा अमोराटी सॉनेट का कलेक्शन। और ये थर्टीथवा पीस है ना, थर्टीएथ, अ, जो हमारा सॉनेट है। अगर हम पोएम की बात करें तो देखिए फॉर्म ये एक, अ, ये एक स्पेंसेरियन सॉनेट है जो कि, जो कि इन अ वे जो यूरोपियन सॉनेट है, सॉरी जो, अ, इंग्लिश सॉनेट है उसी की तरह होता है। Four line, four line, four line and then two line, मतलब तीन क्वार्टरिन्स एंड then उसके बाद एक कपलेट होता है इसके अंदर, बट सिर्फ राइम स्कीम में डिफरेंस होता है ना। अगर हम, अ, अगर हम इसके मीटर की बात करें तो आयम्बिक पेंटामीटर हमें देखने को मिलता है। पोएम में जो हमारे पोएट हैं, अ, स्पेंसर, उन्होंने एक तरह से शो किया है कि जो उनका प्यार है वो आग जैसा है, तरक ना, लाइक भड़कता हुआ, और जो इनकी, अ, जो इनका लवर है वो इन्हें बिल्कुल भी घास नहीं दे रही। So she is like cold as ice, है ना। एंड दिखाया गया है कि कैसे जो है, अ, फिर भी इनका जो प्यार है वो पनप रहा है, फिर भी जो है अट्रैक्शन कम नहीं हो रहा है ना। So will start, four line, four line and then we have another four and last में टू, है ना। या स्टार्ट करते हैं। तो देखिए स्पेंसर कहते हैं my love is like to ice and sorry my love is like to ice and I to fire. मतलब मेरा जो प्यार है, मतलब मेरी जो लवर है ना, जिस लड़की को मैं परस्यू कर रहा हूँ वो लड़की जो है वो बर्फ़ की जैसी है, बिल्कुल ठंडी है, बिल्कुल कोई घास नहीं देती, कोई अटैचमेंट नहीं दिखाती है ना कोई, you know. And I to fire, और मैं तो तड़कता फड़कता, अ, आग जैसा हूँ जो कि बिल्कुल तत्पर रहता है हर टाइम, है ना। How come it is, sorry, how, how comes it then that this her cold so great is not dissolved through my so hot desire. तो वो एक क्वेश्चन पूछते हैं कि फिर ऐसा कैसे है ना, how come it, ऐसा कैसे है कि उनका जो, जो प्यार है ना, that she, that her cold, जो उनका ये कोल्ड स्वभाव है, जो उनका ये, अ, कोल्ड स्वभाव है, ये इतना ग्रेट है ना, is so great is not dissolve, कि ये डिसॉल्व नहीं होता। देखिए ऑब्वियसली बात है, जब आप गर्म चीज़ को आप, अ, आप ice को, ice को जो है, है ना, अ, आग के साइड में रखते हो तो ice भी जो है वो गल जाता है, डिसॉल्व हो जाता है ना। तो ये कहते हैं मेरा जो इतना हॉट डिज़ायर है, मेरा जो इतना तड़कता फड़कता प्यार है, इसके सामने भी उनका जो ये कोल्ड स्वभाव है ये डिसॉल्व क्यों नहीं हो जाता, वो मान क्यों नहीं जाती है बेसिकली, है ना।
But harder grows the more I her entreat. अब देखिए यूजुअली क्या होता है, अगर आप आग के सामने बर्फ़ रख दे तो बर्फ़ पिघल जाता है, लेकिन यहाँ पे उल्टा हो रहा है, है ना। इनके आग, इनके, इनके, अ, पैशन के सामने भी जो लड़की है वो सरेंडर नहीं कर रही, है ना, लड़की जो है वो सरेंडर नहीं कर रही और वो उल्टा उनका जो, उनका जो, अ, कोल्डनेस है वो और बढ़ता जा रहा है ना। बट हार्डर ग्रोज, कि उनका जो ये आइसनेस है, उनका जो ये कोल्डनेस है, it grows harder the more I her entreat. जितना ही मैं उनको अप्रोच करता हूँ, जितना ही मैं उनको, अ, उनके पास जाता हूँ, उतना ही जो है क्या होता है, उनका, अ, जो स्वभाव है वो और कोल्ड होता जाता है। She is not into me basically, है ना। ओके, तो ये रहा पहला हमारा स्टैंजा, है ना, पहला, पहले फोर लाइंस, फर्स्ट क्वाट्रेन। और how come it that my exceeding heat is not allayed by her heart frozen cold. अब देखिए होता यह है कि ये कह रहे हैं कि ऑफन क्या होता है कि अगर कोई बहुत ही ठंडी चीज़ हो तो वो किसी गर्म जो आग है उसे भी बुझा देती है ना, because इतनी, इतनी ठंडी है। सो ये कहते हैं फिर ऐसा कैसे है, how come, और how comes it that my exceeding heat, कि जो मेरा बढ़ता हुआ हीट है, मेरा जो एक्सीडिंग हीट है जो हमेशा बढ़ रहा है, is not allayed by her heart frozen cold, कि उनका जो, उनका जो इतना हार्ट बिल्कुल फ्रोजन कोल्ड की तरह है वो मेरे गर्म को पिघला क्यों नहीं देता, एले क्यों नहीं कर देता ना, पिघला क्यों नहीं देता basically. But that I burn much more in boiling sweat and feel my flames augmented many fold. तो देखिए यहाँ पे क्या बोल रहे हैं वो, है ना, वो बोल रहे हैं कि जी दो में से एक चीज़ होना चाहिए, या तो मेरे ठंडी के, मेरी गर्मी के सामने उनका ठंडी पिघल जाना चाहिए, या फिर उनकी ठंडी के सामने मेरा जो आग है वो, वो मिट जाना चाहिए, है ना। क्योंकि यही, अ, नॉर्मल जो हमारा वर्ल्ड है वो ऐसे ही काम करता है ना। जो ज़्यादा हीट, जो ज़-, अगर कोई हीट है, अ, हीटेड ऑब्जेक्ट है, अगर कोई बहुत ही गर्म चीज़ है तो वो सब चीज़ों को गला दे, गला देगी, है ना। वही जो, अ, अगर बहुत ही ठंडी चीज़ है तो वो, अ, नॉर्मल किसी आग को बुझा देगी, है ना। लेकिन यहाँ पे बिल्कुल उल्टा हो रहा है। वो कह रहे हैं कि how come it that my exceeding heat is not allayed by her heart frozen cold, कि उनका, उनका जो हार्ट फ्रोजन कोल्ड है उसके सामने, सामने जो मेरा हीट है वो मिट क्यों नहीं जाता, ख़त्म क्यों नहीं, क्यों नहीं हो जाता ना। लेकिन पहली बात तो वो ख़त्म नहीं हो रहा, दूसरी बात but that I burn more and more much more in boiling sweat, कि उनके ठंडी के सामने उनके जो ये कोल्ड स्वभाव है इसे देख के मैं और बर्न हो रहा हूँ, मैं और बॉयल कर रहा हूँ, और मेरा जो पैशन है वो और आग पकड़ रहा है ना। And feel my flames augmented many fold, है ना। ऑगमेंटेड मैनी फोल्ड मतलब और चार गुना पाँच गुना, है ना, हो गया। तो पहले जब वो मुझे, पहले जब मैं उनसे प्यार करता था समझिए एक गुना, और वो भाव नहीं दे रही, अब जैसे वो भाव नहीं दे रही मेरा जो ये एक गुना है ये तीन गुना पाँच गुना दस गुना हो रहा है ना, है ना। So basically naive form of, uh, love, love भी कहना सही नहीं है। एनीवे, नेक्स्ट फोर लाइन्स देखते हैं। What more miraculous thing may be told that fire which all things should melt should harden ice. तो कहते हैं कि इससे ज़्यादा मिरेकुलस थिंग, इससे चमत्कारी चीज़ क्या हो सकती है? क्या आपने सुना होगा ना, मे बी टोल्ड, क्या है इससे चमत्कारी चीज़ क्या बोला जा सकता है कि जो फायर है, जो आग है, विच ऑल थिंग्स मेल्ट, जो सारी चीज़ों को गला देती है ना, सब चीज़ों को मेल्ट कर देती है, शुड हार्डन ice, कि वो जो ice है उसे और हार्ड कर रही है, उसे और सख्त कर रही है ना। देखिए यहाँ पे बोला ये गया है कि मेरे, अ, इतने अप्रोच करने के बाद भी, मेरे इतने, अ, फायर फुल पैशन फील करने के बाद भी लड़की जो है वो मान नहीं रही, शी वो अपना, वो अपना जो, अ, कोल्ड पॉस्चर है उसे मेंटेन कर रही है ना, तो और, और वो और कोल्ड होती जा रही है ना, और जहाँ पे मैं और, और जो है मेरा पैशन वो बढ़ता जा रहा है ना, बिकॉज मुझे वो चीज़ मिली नहीं है ना। एनीवे, सो वही कह रहे हैं कि जो आग सब चीज़ों को मिला देती, मिटा देती है, मेल्ट कर देती है, वो भी वो क्या कर रही है आज, वो ice को और हार्ड कर रही है, उनके कोल्ड स्वभाव को और कोल्ड बना रही है। And ice which is congealed with senseless cold, और ice जो क्या है, जो एक हार्ड है, कंजील्ड मतलब होता है और हार्ड बनना और है ना, अ, कठोर बनना बेसिकली है ना। तो ice जो which is congealed with senseless cold, कि वो जो ठंडी है, सेंसलेस मतलब जिसका कोई लॉजिक नहीं हो, ऐसा ठंडी है ना, इतना ठंडी, सेंसलेस, बिल्कुल आपको, अ, आपको कुछ फील नहीं करने देगी है ना। Should kindle fire by wonderful device, तो ये जो ice है वो क्या कर रही है, वो किंडल कर रही है। किंडल मतलब जलाना, आग लगाना है ना, तो वो आग लगा रही है ना, मेरे, मेरे बर्निंग पैशन को और बर्न कर रही है। अब ये बहुत ही गलत हो रहा है बिकॉज जो, अ, आग है वो, अ, ice को और आइसी बना रही है, और जो ice है वो आग को और ज़्यादा किंडल दे रही है और ज़्यादा उसमें फ्लेम पैदा कर रही है, जो कि होना नहीं चाहिए ना, नेचर के रूल्स के खिलाफ है। तो वही लास्ट दो लाइन से कहने वाले हैं, Such is the power of love in gentle mind that it can alter all the course of kind, है ना, कि प्यार का जो ताकत है ना, पावर ऑफ लव, ये ऐसा है, है ना, कि हमारा जो माइंड है, हमारे जेंटल माइंड के ऊपर हमारा जो प्यार का असर है, प्यार का जो, अ, पावर है वो ऐसा है कि दैट इट कैन ऑल्टर, कि ये चेंज कर देगा all the course of kind, कि नेचर के जो लॉज है, नेचर का जो कोर्स है उसे भी ये चेंज कर देगा, है ना, नेचर के जो लॉज है उसे भी ये चेंज कर देगा। कि नॉर्मली ऐसा होना नहीं चाहिए, ऐसा होना नहीं चाहिए कि कोई गर्म, अ, आग, कोई आग के सामने कोई पत्थर, अ, कोई, अ, बर्फ़ आ जाए तो जो आग है और भड़क जाए, ऐसा होना नहीं चाहिए। सिमिलरली जो एक बर्फ़ है उसके सामने अगर आप आग डाल दें, अ, अ, सो, अ, जो बर्फ़ है वो और बर्फीला बन जाए, ये भी होना नहीं चाहिए। बट दोनों ही चीज़ पॉसिबल है, कहाँ पे? प्यार के, प्यार के ताकत के, ताकत में ना। अ, ये पोएम का, पोएम में ये लिखा हुआ है। एनीवे, बट then या अगर आप करेंटली सोसाइटी में हैं सो ये एक तरह से you know अगर आप अपने मन के अंदर ये फील कर रहे हैं गुड बट अगर किसी और पर्टिकुलर पर्सन जो आप में इंटरेस्टेड नहीं है वो शो करता है कंसेंट नहीं देता है लीव है ना? और अप्रोच मत कीजिए और उसमें मत जाइए, है ना? इसे ही स्टॉकर कहते हैं by the way anyway so ये रहा हमारा पोएम आयम्बिक पेंटामीटर में लिखा हुआ है। स्पेंसेरियन सोनेट सोनेट है और Amoretti सोनेट का थर्टी थर्टी जो है थर्टीएथ ये सोनेट है ना? एटी नाइन में से थर्टी थर्टी थर्टीएथ रैंक पे है। ओके सो यहीं पे हम एंड करते हैं। आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। Thank you.